हेलो दोस्तों वेलगाम वेक्टार्वान वनफोर और दोस्तों आज हमारी वीडियो में हम बात करने वाज है डॉप मोस्ट पाइप स्मार्टप्वन अंडर 10 लेस्टों दस हजार के अंदर के पांच सबसे बड़िया फोन इस वीडियो में हम इस पर बात करने वाले है तो और साती साथ हम इन पांचो डिवाइसे इसकी जो है तो आपको पूरी स्पेस्टिफिकेशन बताएंगे availability बताएंगे और इसके साथ में क्या आपको discount इसके अंदर और मिलतकता है ये भी हम आपको बताएंगे तो वीडियो को आफरी तक जरूर देखिएगा और नए आने वाले दोस्तों से गुदारिश है कि हमारी चनल को सब्सक्राइब करना ना पुले दोस्तों जू करते हैं सबसे पदले बात करते हैं नंबर 5 की धूश्य हमारी इस Story में पाचवे नंबर पर मॉडल दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं पहिए इसके अंदर अंड sendiri मिलता है वह पर अगर आपो chipset की बात करें तो इसके अँदर आपको Unisop का T610 का chipset मिलता है CPU कि अगर हम बात करें तो दोस्तो इसके अदनर आपको octa quad processor मिलता है 1.8 GHz के साथ में दोस्तो variant की अगरा हम बात करें तो इसके अदनर आपको دो variant न mến laugh 3Gb 32Gb और 4Gb 64Gb दोस्तो चैमरी के कमरे के बादें तो तूपि कैमरी के सो इसके बादें लॉकर सब्सक्राइब कर फिक्तह बद hard चाइब वाहिं पर अगर संंदर हैं नहीं इस पीकर के मिलता है हैution में नहीं गस müssteुर्ण दो applaudि बंद सब है ककि उनगे की बैटरी मिलती है दोस्तों आफीर में हम बात करेंगे इसकी प्राइजिंग की 10,499 रुपे 4 जीपी 64 जीपी क्या है और 9,499 रुपे में आपको 3 जीपी 32 जीपी वाला मॉडल्स के अंदर मिल जाएगा तो यह बजट फोन है इसके अंदर कुछ ज्यादा खास फीचर्स नह का IPS LCD स्क्रीन मिलता है वह इसकी बात करें तो Android 11 आपको इसके अंदर मिल जाएगा दोस्तों चिपसेट की अगरा मात करें तो मिडिया तक का हिलियो जीपाइग का चिपसेट मिल जाता है और CPU की बात करें हम तो इसके अंदर आपको मिलता है 2.3 जीपाट्स का जो बहुत ही इसके अंदर बहुत ही बड़िया बात है वेरियंट इन्स के अंदर आपको दो मिलते हैं 3GB 32GB और 4GB 64GB दोस्तों कैमरा की अगर हम बात करें तो इसके अंदर आपको 3 setup camera मिलता है 13MP, 2MP और 2MP दोस्तों selfie camera भी इसके अंदर आपको 5MP का मिलता है इसमें आपको fingerprint में मिलता है बैक साइड में दोस्तों बैटरी के अगर बात की जाए तो इसके अंदर 5000MP की बैटरी आपको मिल जाती है दोस्तों यह चौते नंबर पर इस दिसमें चौते नंबर पर यह डिवाइस था हमारा जो रियल मी के डिवाइस से थोड़ा बैटर आप्शन आपको इसमें मिलता है दोस्तों आफिर में pricing के हम बात करते हैं दोको की प्राइजिंग के अगर हम बात करें तो फ्लिप कार्ट के उपर यह आपको 949 रुपय में चार जीबी चौसर जीबी वाला वरियाट मिलता है और 849 रुपय में आपको 3 जीबी 32 जीबी में मिल जाएगा और दोस्तों फ्लिप कार्ट एक्सीज बैक से आप पर्शे प्लस दिस्प्ले मिलता है 90Hz रेफ्रेश रेट के साथ में जो बहुत ही इस प्राइज सिग्मेंट में बहुत ही बढ़िया डिस्प्ले है वह इसके अगर बात करें तो इसके अंदर भी आपको Android 11 मिल जाता है और चिपसेट इसके अंदर आपको आपको इसके अंदर चिपस दोस्तो कैमरा के अंदर आपको 3 camera मिलता है बैक साइड में, 48 MP, 2 MP और डिस हीसके अंदर दोस्तोर इसके अंदर बहुत ही बढ़िया camera मिल जाएगा और इसफिकर इसमें आपको सिंगल ही मिलता है, इसमें आपको नहीं मिलते हैं, दोस्तो इसके अंदर भी finger find आपको back side में मिलता है, बैटरी के अगर हम बात करें तो बैटरी इसके अंदर आपको 5000 एंपर की मिलती है, भी 10W Charger के, दोस्तो इतनी मैसिव बैटरी के साथ में Charger minimum 18W का होना चाहिए था, दोस् 800 रुपय का instant discount आपको इसमें मिल जाएगा, दोस्तो अमारे इक स्क्रीस्ट में second number पर है Micromax का Note 1, दोस्तो इसके अंदर डिस्पले आपको 6.67 इंच का full HD IPS LCD screen मिलता है, OS के अगर हम बात करें दोस्तो तो इसके अंदर OS आपको Android 10 का मिलता है, वहीं पर chipset के अगर हम बात करें दोस्तो तो आपको इसके अंदर chipset Helio का G85 का मिल जाएगा, CPU की हम अगर बात करें दोस्तो इसके अंदर प्रोसेजर मिलता है 2.0 GHz का, variant आपको इसके अंदर 2 मिल जाते है, 4GB, 64GB और 4GB, 128GB, दोस्तो कैमरा की अगर बात करें तो इसके अंदर 4 setup camera है, back side के अंदर, जो बहुत की, plus point device mobile के अंदर, जिहां दोस्तों इसके back side में 4 camera setup दिया गया है, 48MP, 8MP, 2MP और 2MP, 10,000 के अंदर में ये camera setup बहुत ही बढ़िया है, selfie camera इसके अंदर काफी दंदार निया गया है, दोस्तों 16MP का selfie camera इसके अंदर आपको मिल जाएगा, speaker के हम बात करें तो, इसके अंदर भी जो तो आपको speaker single ही मिलता है, stereo speakers आपको इसके अंदर नहीं मिलते हैं, इस device में भी आपको fingerprint back side में मिल जाएगा, दोस्तों बैटरी के अगर हम बात करें तो बैटरी इसके अंदर 5000 A की मिलती है, 18MP fast charger के, दोस्तों इस device के मुझे specification काफी बढ़िया लगी है, काफी बढ़िया इसके अंदर feature दिये गए, अगर आपको camera के usage ज्यादा है, तो आप यह mobile फिल्कूल पर्चेस कर सकते हैं, प्राइज इसकी है 9999 रुपे फिलिप कार्ट के उपर, अगर आप access bank फिलिप कार्ट से पर्चेस करते हैं, तो 500 रुपे और इ इस लिस्ट के number one model की, जो है Infinix का Hot 11S, जीना दोस्तों Infinix का Hot 11S, इस लिस्ट में number one पर आता है, क्यों चलिए मैं बताता हूं आपको, सबसे पहले हम display की बात करेंगे, आपको इसके अंदर जो display मिलता है, 6.7 inch का Full HD Plus display मिलता है, with 90Hz refresh rate के, जो बहुत ही बढ़िया display है दोस्तों इस price segment के अंदर, और उसके बात OS की अगर हम बात करें, तो Android 11 आपको इसके अंदर मिलता है, chipset की अगर हम बात करें दोस्तों, तो इसके अंदर Helio का G88 का processor मिलता है, जो बहुत ही बढ़िया processor है दोस्तों, इस price segment में, और कोई company आपको इतना बढ़िया processor नहीं देती, CPU की बा बात करते है camera setup की, back side में इसके अंदर आपको दो camera मिलते हैं, 50 megapixel और 2 megapixel, selfie camera इसके अंदर आपको 8 megapixel का मिल जाएगा, और सबसे बढ़िया जो मुझे इसके अंदर जो चीज लगी है, दोस्तों, इस में stereo speakers आपको मिलते हैं, इस device में भी आपको fingerprint back side में इसके अंदर मिल जात 10 ले रुपे हैं, और अगर आप access bank crypto card से purchase करते हैं, तो 500 रुपे instant discount में आपको मिल जाएगा, तो दोस्तों, ये 5 devices थे अंदर 10 के, जो मैंने आपको सारे बता निये है, अब आपकी usage के साथ से mobile choose कर सकते हैं, जैसा कि मैं बताना चाहूंगा कि अगर आपको camera का अगर ज्याद बजट अपका कम है, camera views आपका ज्यादा नहीं है, तो आप Realme और Poco purchase कर सकते हो, बाकि अगर दोस्तों, मैं Infinix की बात करो, तो ये मुझे अंडर 10 के, और अंडर mobile लगा है, इसके तर आपको हर चीज़ मिल जाती है, अच्छा processor मिल जाता है, अच्छा camera मिल जाते है, अच्छी सबस्क्राइब करना ना बुले, मिलते हैं आगरी ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए, बाय,